Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम कोई नया चैप्टर, कोई नया कंसेप्ट नहीं पढ़ेंगे। आज हम जितना हमने पुराना पढ़ा हुआ है उनका प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। प्रैक्टिस सेशन में जो चैप्टर्स आपको देखने को मिलेंगे वो हैं एजिस, परसेंटेज, रेशियो प्रोपोर्शन और क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइब करें। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। सो, डिटेल दे देता हूँ। आज के प्रैक्टिस सेशन की डिटेल ये है कि 35 क्वेश्चंस होंगे और हर क्वेश्चन एक मार्क कैरी करेगा। कोई time की बाउंड्री नहीं है फ़िलहाल, क्योंकि ये पहला प्रैक्टिस सेशन है, तो अभी मैं आप पे कोई भी time की बाउंड्री नहीं डाल रहा। आराम से क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा, एक एक चीज़ समझ कर क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा। आंसर की जो है वो वीडियो के एंड में अवेलेबल होगी। मैं आपको सॉल्यूशन भी बताऊंगा, पर उससे पहले मैं आपको पाँच सेकंड का वक्त दूंगा जिसमें आपने वीडियो को पॉज करना है और उस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। देखिए, अगर आप सिर्फ मुझ पर डिपेंड रहें कि मैं आपको सॉल्यूशन दिखाऊंगा तो इस हिसाब से तो आप कभी सॉल्व कर नहीं पाओगे, ठीक है। आपको खुद भी इनिशिएटिव लेना होगा और ट्राई करना होगा सॉल्व करने का, तभी जाके आपकी मैथ्स जो होगी वो स्ट्रांग होगी, ठीक है। सारे क्वेश्चंस मैं आपको बता चुका हूँ, सब क्वेश्चंस के कंसेप्ट मैं आपको करा चुका हूँ। आपको बस वो कंसेप्ट याद रखने हैं और उन्हें इन क्वेश्चंस पर अप्लाई करना है। तो शुरू करते हैं हमारा सेशन। पहला क्वेश्चन हमारा है क्लियरली सिंप्लीफिकेशन चैप्टर से, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन है मिक्स्ड फ्रैक्शन में। मैंने मिक्स्ड फ्रैक्शन का भी आपको कंसेप्ट क्लियर किया है। करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व। उससे पहले मैं आपको दूंगा पाँच सेकंड का पॉज, जिसमें आपने वीडियो को पॉज करना है और इस क्वेश्चन को ट्राई करना है। तो आपका वक्त शुरू होता है अब। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या है। मैंने आपको बताया था जब एडिशन हो सिर्फ, तब हम फ्रैक्शन, जैसे ये वन टू बाई थ्री है, इसको हम one plus two by three लिख सकते हैं। पर यहाँ पर इधर मल्टीप्लिकेशन है, इधर मल्टीप्लिकेशन है, जो इनका रिजल्ट आएगा उसकी एडिशन है। तो ये वाला क्वेश्चन हम फ्रैक्शन, मिक्स फ्रैक्शन को सिंगल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके ही करेंगे। Five three are eighteen, eighteen plus three twenty one, तो ट्वेंटी वन बाई फाइव आ गया हमारे पास, into four by eighteen. Next चीज़ आ गई थ्री वन ज़ा थ्री प्लस टू, यानी कि five by three into two by twenty five. इसे हमें सॉल्व करना है। थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, यानी कि पहली फ्रैक्शन आ गई हमारे पास सेवन टू ज़ा fourteen divided by fifteen plus फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, तो टू बाई फिफ्टीन। मैंने आपको फ्रैक्शन में बताया था अगर हमारा डिनोमिनेटर सेम हो तो वही हमारा एलसीएम बन जाता है, और हमारा डिनोमिनेटर और एलसीएम सेम हो जो ऊपर वाली टर्म्स होती हैं वही as it as it is हम लिख देते हैं। तो ऊपर वाली टर्म्स को हमने लिखा तो सिक्सटीन बाई फिफ्टीन हमारा आंसर आ गया, जो कि है ऑप्शन सी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है परसेंटेज चैप्टर से, ठीक है, परसेंटेज चैप्टर। तो इस क्वेश्चन में क्या है, आपको सॉल्व करना है ये क्वेश्चन। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पाँच सेकंड का मैं आपको time दूंगा, वीडियो को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो देखते हैं इस क्वेश्चन का सोल्यूशन क्या होगा। उन्होंने कहा है एक नंबर है उसको थर्टी परसेंट ऐड किया दूसरे नंबर से, ठीक है, the second number increases by sixty percent, ठीक है। एक नंबर है एक्स, एक नंबर है वाई, इसको हमने एक्स को हमने थर्टी परसेंट इसका वाई में ऐड किया, यानी कि थर्टी परसेंट हो गया three by ten, three by ten of X हमने ऐड किया वाई में, तो वाई हमारा बन गया second number increases by sixty percent. तो इंक्रीजेज मैंने बताया था कि जब भी इंक्रीज हो रहा है सिक्सटी परसेंट का तो हम हंड्रेड में ये प्लस करते हैं, डिवाइड बाय हंड्रेड करते हैं, यानी कि हमारा जो वाई बन जाएगा वो बन जाएगा one hundred and sixty divided by hundred, sixty percent का इंक्रीज हो रहा है, तो ये आ गया हमारा एट बाई फाइव वाई। तो यहाँ पर हम लिख देंगे एट बाई फाइव वाई। तो हमारी ये रही इक्वेशन। नेक्स्ट चीज़, हम इस वाई को इस तरफ ले जाएंगे तो हमारी इक्वेशन क्या बन जाएगी, three x by ten is equals to eight by five y minus y. Three x by ten हो जाएगा हमारा थ्री वाई बाई फाइव, ठीक है, फाइव टू ज़ा टेन, इससे ये गया एक्स अपॉन वाई, ये टू जाएगा इस तरफ टू बाई वन, तो हमारी रेशियो आ गई टू इज टू वन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एट ट्वेंटी फाइव डिवाइड हुआ है ए बी सी के बीच में, सच दैट ए को बी से फिफ्टी परसेंट मोर मिला है, बी को सी से थर्टी परसेंट लेस मिला है। तो इस क्वेश्चन को आपने बताना है कि ए का अमाउंट क्या होगा। अगेन मैं दे रहा हूँ पाँच सेकंड, वीडियो को पॉज कीजिए और इसे ट्राई कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या है। एट ट्वेंटी फाइव को फिलहाल साइड पर रखते हैं, हमें अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। पहले हम शुरुआत करते हैं यहाँ से। A receives fifty percent more than B, अगर बी को हंड्रेड मिल रहा है तो ए को वन फिफ्टी मिलेगा, यानी कि ए इज टू बी की रेशियो हमारे पास आ गई थ्री इज टू टू, ठीक है। नेक्स्ट लाइन कह रही है B receives thirty percent less than C, यानी कि अगर सी को हंड्रेड मिल रहा है तो बी को सेवेंटी मिलेगा, यानी बी इज टू सी आ गया हमारे पास सेवन इज टू टेन। तो यहाँ पे लिख देंगे हम सी पहले लिया है तो टेन सेवन। अब हमें बी को सेम करना है, तो ऊपर वाली टर्म को हम सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, नीचे वाली टर्म को हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो A is to B is to C क्या बनेगा, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, टू टेन ज़ा ट्वेंटी। तो हमारी A is to B is to C की रेशियो आ गई final twenty one is to fourteen is to twenty. अब हम देखेंगे कि कितना टोटल अमाउंट कितना था जो इन तीनों में बटना था। टोटल अमाउंट था रुपीज़ एट हंड्रेड ट्वेंटी फाइव जो कि यहाँ पर दिया हुआ है। तो देखिए हमारे पास यहाँ आ गया टोटल, इन रेशो का हम टोटल करेंगे बीस बीस चालीस और एक हो गया फोर्टी वन, फोर्टी वन में हम चौदह ऐड करेंगे तो हो गया फिफ्टी फाइव। ठीक है, फिफ्टी फाइव की वैल्यू आ गई एट ट्वेंटी फाइव, तो वन की वैल्यू होगी eight twenty five divided by fifty five. Five के टेबल से काटते हैं, फाइव इलेवन ज़ा, फाइव वन ज़ा फाइव, थर्टी टू, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। तो क्लियरली फिफ्टीन, वन की वैल्यू आ रही है हमारे पास फिफ्टीन, इलेवन के टेबल से काटा, वन की वैल्यू आ गई फिफ्टीन। नेक्स्ट चीज़ हम क्या करेंगे, इन्होंने कहा कि ए का कितना शेयर है, तो ए की रेशियो हमें दिख रही थी ट्वेंटी वन, तो ए का शेयर कितना होगा ट्वेंटी वन इंटू फिफ्टीन। ठीक है, इसको हम ट्वेंटी प्लस वन इंटू फिफ्टीन लिख लेते हैं। फिफ्टीन टू ज़ थ्री हंड्रेड और उसमें फिफ्टीन यानी कि तीन सौ पंद्रह है ए का share, which is option C. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि एक हमें ये जो फ्रैक्शंस में डिवीजन में दी है, उसके बाद एक माइनस लगा हुआ है फ्रैक्शन में, तो आपको अगेन मैं पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए और इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। सबसे पहले डिवीजन आ रहा है बीच में, तो हम क्या करेंगे, हम पहले इस फ्रैक्शन को कन्वर्ट कर लेंगे नॉर्मल फ्रैक्शन में, ये मिक्स्ड फ्रैक्शन है। ठीक है, सेवनटीन थ्री ज़ार फिफ्टी वन में जब हम छः ऐड करेंगे हमारे पास आ जाएगा फ्रैक्शन फिफ्टी सेवन बाई सेवनटीन, ये आई हमारे पास पहली फ्रैक्शन। तो इस फ्रैक्शन का आ गया हमारे पास fifty seven by seventeen. Next thirty four का डबल क्या होगा, सिक्सटी एट, उसमें हम सेवन ऐड करेंगे बन जाएगा सेवेंटी फाइव, तो इस फ्रैक्शन का आ गया seventy five by thirty four. BODMAS के अकॉर्डिंग हमें डिवीजन पहले करनी है, तो इसको इन फ्रैक्शंस को पहले सॉल्व कर ही लेते हैं। Fifty seven divided by seventeen into करेंगे, इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा thirty four by seventy five, seventeen two ज़ार। ठीक है, तो ये जाएगा थ्री से, थ्री वन ज़ा थ्री, ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। तो हमारे पास आ गया इस फ्रैक्शन को सॉल्व करके नाइनटीन टू ज़ा thirty eight divided by twenty five. ठीक है, इस फ्रैक्शन को सॉल्व करने से आया हमारे पास thirty eight divided by twenty five. Next है हमारे पास ये वाली फ्रैक्शन यानी कि माइनस वन nine by twenty five. अब हम इसको वैसे एक्सपेंड कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया था, तो हमारी फाइनल बन जाएगी thirty eight divided by twenty five minus लगा के one plus nine by twenty five कर देंगे। जब ब्रैकेट खुलेगी तो हमारे पास minus one minus nine by twenty five बन जाएगा। Twenty five twenty five denominator same है, थर्टी एट में से नाइन निकाल देंगे, हमारे पास बचेगा twenty nine divided by twenty five. अब एक माइनस वन होना है, तो ये जब इसके साथ मल्टीप्लाई होगा ट्वेंटी फाइव भी बन जाएगा। ट्वेंटी नाइन में से ट्वेंटी फाइव काटे बचे four divided by twenty five which is equals to इसका स्क्वायर, क्वेश्चन मार्क का स्क्वायर। हमें क्वेश्चन मार्क की वैल्यू निकालनी है। जब ये स्क्वायर इस तरफ जाएगा ये बन जाएगा under root of four divided by twenty five. Four का जब रूट्स फोर रूट से बाहर आ जाएगा टू, ट्वेंटी फाइव रूट से बाहर आ जाएगा फाइव, तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आ गई हमारी two by five which is option A. चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सिक्सटी एट थाउजेंड जो है ए बी सी के अमंग डिवाइड हुआ है और उनकी रेशो भी दी हुई है कि किस रेशो में डिवाइड हुआ है। आपको क्या करना है, आपको लगाना है हाइड मेथड, इस फ्रैक्शन वाली रेशो को कन्वर्ट करना है नॉर्मल रेशो में, ठीक है, और उसके बाद ग्रेटेस्ट पार्ट और स्मॉलेस्ट पार्ट को रेशो में ही आपको माइनस कर लेना है और उनका जो वन की वैल्यू होगी उससे मल्टीप्लाई करके आपको आंसर देना है। तो मैंने आपको हिंट दे दी है। अब मैं पाँच सेकंड के लिए वीडियो को चलने दूंगा, आप वीडियो को पॉज कीजिए और इसका सोल्यूशन निकालने की कोशिश कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या है। कितना अमाउंट है फिलहाल हमें देखने की ज़रूरत नहीं है, हमें फिलहाल देखना है ए बी सी की रेशियो है one by two is to one by four is to five by sixteen. मैंने आपको बताया था कि जब भी हमें फ्रैक्शन दी हो हमें लगाना होता है हाइड मेथड, और फ्रैक्शन में तो हमें न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर भी देखना होता है। अब ए की वैल्यू निकालनी है तो ए का जो डिनोमिनेटर है उसे हम हाइड कर देंगे। फिलहाल फोर इंटू सिक्सटीन यानी कि बी और सी का डिनोमिनेटर और ए का न्यूमिनेटर। नेक्स्ट बी में आ गया, बी का फोर हम हाइड कर देंगे यानी two into sixteen into B का न्यूमिनेटर विच इज़ वन. फिर बात करते हैं सी की, सी का डिनोमिनेटर हाइड कर दिया यानी सिक्सटीन हाइड कर दिया, टू इंटू फोर इंटू सी का न्यूमिनेटर विच इज़ फाइव. अब हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे नहीं, फिलहाल काटना शुरू करेंगे। टू टू यहाँ पे आ गया टू, ठीक है, four four are sixteen, four are sixteen, ठीक है। तो हमारे पास ए बी सी की फाइनल रेशियो बनी फोर टू ज़ा एट, फोर वन ज़ा फोर और इसमें सिर्फ फाइव बचा है। तो A is to B is to C आ गया हमारे पास eight is to four is to five. अब आते हैं हमारे क्वेश्चन पर। सिक्सटी एट थाउजेंड टोटल डिवाइड होना था, तो इनका भी हम टोटल ही करेंगे। आठ चार बारह, बारह पाँच सतारह, सतारह को कंपेयर करेंगे हम सिक्सटी एट थाउजेंड से, तो सेवनटीन फोर ज़ा सिक्सटी एट होता है, ठीक है। मुझे सेवनटीन का टेबल सिर्फ थ्री तक आता था, तो मुझे पता है कि सेवनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी वन होता है, इसमें मैंने हवा में ही सतारह ऐड कर लिया, हमारा सिक्सटी एट बन गया। यही होती है स्पीड मैथ्स, ठीक है। आपको पूरे पूरे टेबल याद करने की जरूरत नहीं है, आपको बस दिमाग एक्टिव रखना होता है मैथ्स करने के लिए। तो वन की वैल्यू आ गई हमारे पास फोर थाउजेंड। उन्होंने पूछा ग्रेटेस्ट पार्ट और स्मॉलेस्ट पार्ट का डिफरेंस। ग्रेटेस्ट पार्ट है हमारे पास एट, स्मॉलेस्ट पार्ट है हमारे पास फोर, तो इनका डिफरेंस होगा फोर, फोर इंटू फोर, ये वाला फोर थाउजेंड इंटू फोर हो जाएगा हमारे पास सिक्सटीन थाउजेंड, जो कि है हमारे ऑप्शन में अवेलेबल नहीं, तो हमारा आंसर आ जाएगा नन ऑफ दीज. तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि दो क्वाड्रेटिक इक्वेशन दी हैं और हमें इसका आंसर बताना है। अब देखिए, मैंने आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फाइनल पार्ट में एक ट्रिक बताई थी, जब भी लास्ट नंबर से पहले माइनस लगा हो दोनों इक्वेशन में तो हमारा आंसर हो जाएगा रिलेशनशिप कैनॉट बी एस्टेब्लिश। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब हमारा क्वेश्चन कह रहा है एक्स आगे दिया हुआ है cube root of two seven four four, y square is equals to one ninety six. तो मैंने आपको बताया था जब y के साथ स्क्वायर लगा है तो प्लस में भी रूट आती है, माइनस में भी रूट आती है। वन नाइन्टी सिक्स का स्क्वायर रूट होता है फोर्टीन, तो y तो आ गया भाई हमारे पास प्लस फोर्टीन माइनस फोर्टीन। अब काम करते हैं x पे। क्यूब रूट है हमारे पास टू सेवन फोर फोर का क्यूब रूट है। मैंने आपको बताया था कि सिर्फ टू एट सेवन थ्री जो है वो आपस में एक दूसरे की जो वैल्यू है वो इंटरचेंज करते हैं, बाकी सब सेम रहते हैं। तो क्वेश्चन में हमें यूनिट डिजिट दिया हुआ है फोर, तो हमारा आंसर भी आंसर का यूनिट डिजिट भी फोर आएगा। अब क्यूब रूट है, तीन नंबर छोड़े, ऑब्वियस सी बात है वन ही आएगा, क्योंकि वन के ऊपर जैसे हम टू पे जाएंगे तो इस पोजीशन पे एट होना चाहिए, पर ऐसा एट नहीं है यहाँ पे, तो वन ही आएगा। वाई आ गया हमारे पास plus fourteen minus fourteen, x आ गया हमारे पास प्लस फोर्टीन। जब हम इन्हें कंपेयर करेंगे ये दोनों बराबर है, ये इससे बड़ा है, तो x is greater than equals to y, which is option C. चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो ये क्वेश्चन क्लियरली है हमारा एजिस चैप्टर का, जो कि काफ़ी मिलता है रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर से। क्वेश्चन कह रहा है कि वन ईयर अगो, यानी पास्ट की बात चल रही है, यामिनी और जैमिनी की रेशियो थी एज की six is to seven, six year hence यानी कि फ्यूचर की बात चल रही है, रेशियो बन जाएगी सेवन इज टू एट, तो हमें जैमिनी की एज निकालनी है। ये क्वेश्चन भी मैंने आपको कराए हुए हैं एजिस चैप्टर में। मैं आपको पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो देखते हैं ऐसे क्वेश्चन का सॉल्यूशन कैसे करना है। सबसे पहले हमने लिख लिया पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर। एक जगह है यामिनी, दूसरी जगह है जामिनी, गामिनी, जो भी नाम है, ठीक है। अच्छा, वन ईयर अगो यानी पास्ट की बात चल रही है, यहाँ से हमने लिख दिया वन, ठीक है, पास्ट की बात चल रही है।
Y is to G की रेशियो है सिक्स इज टू सेवन. फिर बात चल रही है फ्यूचर की, कितने फ्यूचर की, सिक्स ईयर हैंस, तो यहाँ आ गया सिक्स ईयर। अब इनकी रेशियो है seven is to eight. Gap देखिए कितने हैं इनमें, इंडिविजुअल इंडिविजुअल गैप है प्लस वन का, सब में प्लस वन का है, छः से सात प्लस वन, सात से आठ प्लस वन। और पास्ट से लेके फ्यूचर के बीच ईयर्स का गैप कितना है, ईयर्स का गैप है सात का, तो वन की वैल्यू आ गई सेवन ईयर्स। अब इन्होंने पूछा है how old is Jamini, Jaimini, Jamini जो भी नाम है, तो जामिनी का पास्ट देखें सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन ईयर्स। एक साल पहले वो अगर फोर्टी नाइन ईयर की थी तो प्रेजेंट एज क्या होगी, प्लस वन, यानी कि फिफ्टी ईयर्स। तो सी ऑप्शन आ गया हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया। अब सबसे पहली चीज़ हम क्या देखते हैं, इनमें देखते हैं इनकी रूट्स। तो प्लस प्लस में होती है माइनस माइनस, और माइनस प्लस में होती है प्लस प्लस। ओह, तो y is greater than x आ गया हमारा आंसर। ठीक है, सिर्फ रूट्स देखी हमने, प्लस प्लस की होती है माइनस माइनस और माइनस प्लस की होती है प्लस प्लस, उससे सीधा हमारा आंसर आ गया, सॉल्व करने की भी जरूरत नहीं पड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, ये है सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन। अगेन आपको मैं दे रहा हूँ पाँच सेकंड का वक्त, वीडियो को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करना है। थर्टी ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव के लिए तो लास्ट में फाइव ही आएगा। अब मैंने इस वाले पोर्शन के लिए कहा था हम नंबर्स को क्या करते हैं, दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं जिसमें से छोटा वाला नंबर जो होता है वो होता है आपका आंसर, यानी कि फाइव इंटू सिक्स किया हमने, फाइव सिक्स थर्टी आता है ना, तो हम फाइव को लेंगे और लगा देंगे यहाँ पर, तो थ्री ज़ीरो टू फाइव का हमारा रूट आ गया fifty five. Next two six four zero, जब ये इस तरफ जाएगा तो डिवाइड करेगा टू सिक्स फोर ज़ीरो को। अब हम करेंगे इसे one by one solve. Fifty five है तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर इलेवन का यूज़ होगा ही होगा। इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, इलेवन ट्वेंटी फोर ज़ा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फोर्टी एट आ गया आपके पास ये। तो अंडर रूट क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आ गई फोर्टी एट। जब अंडर रूट इस तरफ जाएगा फोर्टी एट का स्क्वायर बनेगा, फोर्टी एट है फिफ्टी से कम, कितना कम, दो, इसका स्क्वायर आ गया जीरो फोर, ट्वेंटी फाइव से दो माइनस करोगे तो ट्वेंटी थ्री, तो टू थ्री जीरो फोर हमारा आ गया final answer. Next question, price of watch is increase by पच्चीस percent, by what percent the price should be decrease to restore is original price. Again दे रहा हूं मैं आपको पाँच सेकंड, वीडियो को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए।
तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा। एक वॉच थी, उसकी प्राइस इंक्रीज की 25 से, यानी सौ रुपये अगर उसकी पहली प्राइस थी, अब हो गई है एक सौ पच्चीस रुपीज़। इस एक सौ पच्चीस रुपीज़ को हमें रिस्टोर करना है ओरिजिनल प्राइस पे, यानी कि सौ रुपये हमें वापस लाना है। अब देखिए कितना हमें डिक्रीज़ करना है, पच्चीस का। ओरिजिनल क्या चली गई थी प्राइस उसकी जब हमने इंक्रीज़ किया था, एक सौ पच्चीस इंटू सौ, बीस परसेंट आ गया हमारा final answer. Next question, a student has to secure minimum पैंतीस percent marks to pass an examination, यानी कि उसको मिनिमम पैंतीस परसेंट चाहिए एग्जाम को पास करने के लिए। If he gets two hundred marks and fail by ten marks then maximum marks in the exam are. बहुत ईजी क्वेश्चन है, क्वेश्चन देखते ही मेरे को, मतलब मैं तो इसका क्वेश्चन देखते ही सोल्यूशन बता देता हूँ, पर आपको मैं फिर पाँच सेकंड दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। उसको चाहिए पैंतीस परसेंट मार्क्स पास होने के लिए। उस बंदे ने दो सौ मार्क्स ले लिए हुए हैं, दस मार्क्स से वो फेल हो रहा है, तो उसके कितने मार्क्स और आते कि वो जस्ट पास हो जाता? उसके यही दस मार्क्स अगर और आते तो वो पास हो जाता। तो दस मार्क्स अगर और आ, आ जाते तो उसके टोटल मार्क्स कितने बनते? दो सौ दस मार्क्स। दो सौ दस मार्क्स पे वो जस्ट पास होता और जस्ट पास की पास परसेंटेज है थर्टी फाइव परसेंट, यानी हमारे पास थर्टी फाइव परसेंट की वैल्यू है टू हंड्रेड टेन मार्क्स, वन परसेंट की वैल्यू है two hundred ten by thirty five और हमें हंड्रेड परसेंट निकालना है क्योंकि उन्होंने मैक्सिमम मार्क्स पूछे हैं। Two hundred ten by thirty five into hundred, five seven ज़ा थर्टी फाइव, ट्वेंटी सेवन थर्टी, यानी कि मैक्सिमम मार्क्स है हमारे thirty into twenty which is six hundred, option D. चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ए बी के बीच में कुछ परसेंटेज दी हुई है, सी और बी के बीच फ्रैक्शन दी हुई है, अब रेशियो ए और डी के बीच में दी हुई है। इसमें हमने किस किस चैप्टर का यूज़ किया? इसमें हमने परसेंटेज चैप्टर का यूज़ किया, फिर फ्रैक्शन भी यूज़ हुई, देन रेशियो प्रोपोर्शन भी यूज़ हुई, तीन चैप्टर का मिक्स डाल के हमने एक क्वेश्चन निकाला है। तो हमें सी और डी की रेशियो बतानी है। इस क्वेश्चन को जल्दी से सॉल्व कीजिए और मुझे बताइए कि ये आपसे क्वेश्चन सॉल्व हुआ है या नहीं। ठीक है, पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए और इसे सॉल्व कीजिए।
अब देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। A is twelve one by two percent of B, more less किसी की बात नहीं चल रही, ऑफ बी की बात चल रही है। तो मैंने आपको फ्रैक्शन लर्न करने को कही थी, twelve one by two percent होता है वन बाई एट। ए जो है बी का ट्वेल्व वन बाई टू यानी कि वन बाई एट है, तो बी होगा इसमें एट, ए होगा इसमें one. A is to B की रेशियो आ गई हमारे पास। नेक्स्ट चीज, C is one by twelve less than B. देखिए बी को मानेंगे हम वन, सी जो है उससे वन बाई ट्वेल्व लेस है। मैं देख के बता सकता हूँ कि, अ, सी की वैल्यू इलेवन बाई ट्वेल्व होनी चाहिए, पर कैसे होगी ये मैं आपको अभी क्वेश्चन में करके दिखा देता हूँ। देखिए अगर हम वन से वन बाई ट्वेल्व माइनस करेंगे, ट्वेल्व इधर जाएगा, ट्वेल्व से एक माइनस होगा, इलेवन बाई ट्वेल्व आ जाएगा। तो बी अगर वन है, सी है इलेवन बाई ट्वेल्व। मैंने आपको इन फ्रैक्शन को नॉर्मल फ्रैक्शन में रेशियो में कन्वर्ट करना सिखाया था, कैसे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा। तो बी इज टू सी आ गया ट्वेल्व इज टू इलेवन, तो हमने लिख दिया यहाँ पर बी इज टू सी आ गया ट्वेल्व इज टू इलेवन। नेक्स्ट आ गया हमारे पास ए और डी की रेशियो दी गई है six is to forty four, ठीक है। ए और डी की रेशियो दी गई है six is to forty four, तो हमें सी और डी की रेशियो निकालनी है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले ए को कॉमन बनाने की कोशिश करेंगे। कैसे बन जाएगा ए कॉमन, यहाँ पर हम सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो A is to B is to C is to D. A आ जाएगा सिक्स, बी आ जाएगा सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, सी की अभी हम बात नहीं करेंगे, डी फोर्टी फोर ही रहेगा। अब बात करते हैं बी और सी की। बी यहाँ पर है फोर्टी एट, यहाँ पर है ट्वेल्व। इस ट्वेल्व को अगर हमें फोर्टी एट बनाना हो तो हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर ये फोर से मल्टीप्लाई हो रहा है तो इलेवन भी फोर से मल्टीप्लाई होगा, यानी कि सी आ गया हमारे पास फोर्टी फोर। तो इन्होंने पूछा है सी और डी की रेशियो क्या है। सी और डी की रेशियो है forty four is to forty four which is one is to one. चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Sixty three percent of three four by seven हमें बताना है। बहुत ईजी क्वेश्चन है, जल्दी से इसे सॉल्व कीजिए, पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ। तो देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करना है। Sixty three divided by hundred into seven three twenty one, twenty one plus four twenty five divided by seven, seven nine ज़ा सिक्सटी थ्री, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा, तो nine divided by four is equals to two point two five हमारा आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगेन ये क्वेश्चन है सिंप्लीफिकेशन का, पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, इसे सॉल्व करना शुरू कीजिए।
तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। Thirty seven into seven twenty nine is to five, thirty seven into seven, seven seven ज़ा forty nine, four carry on, seven three ज़ा twenty one plus four two fifty nine, twenty five into nine यानी कि टू नाइन्टी को टू से डिवाइड कर देना है, ये स्पीड मैथ्स है। वन फोर फाइव, तो वन फोर्टी फाइव इससे माइनस करेंगे। डिनोमिनेटर में क्या है, सेवन का square forty nine plus thirteen plus eighty one, one इसको भी दे दो, ये फिफ्टी बन गया, एट्टी ऐड करो वन थर्टी बन गया, उसमें थर्टीन ऐड करो वन फोर्टी थ्री बन गया। न्यूमिनेटर में क्या आना है, नौ में से पाँच काटे चार, पाँच में से चार काटे एक, दो में से एक काटा एक, one one four divided by one forty three, जो कि हमें कहीं भी ऑप्शन में नहीं दिख रहा है। हमारा आंसर है option E, none of these. देखिए मैथ्स ऐसी सॉल्व करो कि आपको आपके नन ऑफ दीस में भी कॉन्फिडेंस हो, ठीक है, डर डर के मैथ्स नहीं सॉल्व करनी। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, seven divided by two divided by five by two into four, एक है यहाँ पे मल्टीप्लाई, एक है यहाँ पर ऑफ। तो मैंने आपको बताया था एक ऑफ वर्ड पूरे क्वेश्चन का मतलब बदल देता है। बोर्ड मास लगाइए, मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर बोर्ड मास, प्रायोरिटी ऐसे जाएगी, बोर्ड मास लगाइए और इसे जल्दी से सॉल्व कीजिए। पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज करके इसे सॉल्व करो। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सोल्यूशन क्या होगा। इस वाले में तो डिवाइड ही पहले लगेगा, तो seven by two into two by five into four, two से टू गया, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट बाई फाइव आ गया ऊपर वाली फ्रैक्शन का, ठीक है। तो हमने लिख दिया ऊपर वाली फ्रैक्शन का ट्वेंटी एट बाई फाइव, ठीक है। अब नीचे वाली फ्रैक्शन की बात करते हैं, पहले ऑफ सॉल्व होगा, five divided by two of four, तो यानी कि ये टेन आ गया, seven by two divided by ten यानी कि seven by two into one by ten, ये आ गया आपके पास सेवन बाई ट्वेंटी। तो नीचे वाली फ्रैक्शन का आ गया आपके पास सेवन बाई ट्वेंटी। तो हमारी ऊपर वाली फ्रैक्शन का था ट्वेंटी एट बाई फाइव, नीचे वाली फ्रैक्शन का है सेवन बाई ट्वेंटी, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ कुछ नहीं करनी, बस नाइन से प्लस करना है। पहले हम इस फ्रैक्शन को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। आपको मैंने बताया कि जब ऐसी फ्रैक्शन आती है तो ये वाली टर्म जो है वो इस वाली टर्म से डिवाइड होगी, ये वाली टर्म इस वाली टर्म से डिवाइड होगी। तो सबसे पहले डिवाइड करना शुरू करते हैं, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट। अब देखिए हमारे पास फ्रैक्शन क्या बची, four divided by one divided by one divided by four, ठीक है। हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, four divided by one by four, ऐसा लिख सकते हैं ना। जब इसको हम मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करेंगे ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो हमारे पास फोर इंटू फोर आ जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन में नाइन ऐड करोगे तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा आपका फाइनल आंसर ऑप्शन बी।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सिंप्लीफिकेशन का है। देखिए सिंप्लीफिकेशन पर मैंने कितना जोर दिया है, आप देख रहे हैं सिंप्लीफिकेशन के कितने सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये दस मार्क्स की या पाँच मार्क्स की सीधा सीधा आती है, ठीक है, लाइफ चेंजर बन जाती है सिंप्लीफिकेशन हमारी मैथ्स में। तो इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कीजिए, पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए और जल्दी से इसे सॉल्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। फोर से काट देंगे, पहली फ्रैक्शन तो आ गई हमारे पास सीधा सीधा वन बाई ट्वेंटी एट, ठीक है। जब ये रेसिप्रोकल हो जाएगा तो फोर्टीन बाई सिक्स बन जाएगा, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू से टू कटा वन बचा, यानी कि one by twenty eight plus one. जब इसको तो मेरे को देखते ही आ गया, हमारा आंसर होगा twenty nine by twenty eight. कैसे आया? ट्वेंटी एट वन से मल्टीप्लाई हुआ, इससे प्लस हुआ, तो twenty nine by twenty eight, option C. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगेन क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन आया है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी मैं आपको फिर से बता दूं, पाँच मार्क्स की एग्जाम में आती ही आती है, तो ये भी हमारे काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है। जल्दी से इसे कीजिए सॉल्व और मुझे इसका आंसर बताइए। पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, इसे सॉल्व करना शुरू कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे सॉल्व करना है। एक्स की रूट प्लस प्लस होंगी, वाई की रूट प्लस प्लस होंगी, तो हमें प्लस प्लस पे ही काम करना है। सिक्स वन ज़ा सिक्स, ठीक है। अब हमें मिडल टर्म बनानी है। सिक्स वन ज़ा सिक्स कैसे बनता है? थ्री इंटू टू ज़ा भी सिक्स होता है, और जो मिडल टर्म बननी चाहिए वो एडिशन से बननी चाहिए, तो थ्री प्लस टू जो है हमारी मिडल टर्म भी बना रही है, तो हमारी एक्स की रूट्स आ गई हैं प्लस थ्री प्लस टू। अभी हमारा क्वेश्चन ख़त्म नहीं हुआ है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर x के साथ सिक्स भी दिया हुआ है, तो हमारा डिवीजन में सिक्स आएगा, तो x की असली रूट आ गई one by two, one by three. आते हैं अब y पे, सिक्स ही होगा, फाइव ही है बीच में, तो थ्री और टू ही रहेगा, तो y आ जाएगा हमारे पास थ्री और टू। तो क्लियरली इसमें कोई रेसिप्रोकल नहीं आना, तो जब हमारा रेसिप्रोकल नहीं आ रहा है, चारों टर्म्स पॉजिटिव हैं, y की दोनों टर्म्स बड़ी होंगी x की टर्म से, तो y is greater than equals to x is our final answer. चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन जो है रूट्स दे रहा है, पहला वाला रूट दे रहा है हमें माइनस माइनस, सेकंड हमें रूट दे रहा है प्लस माइनस, तो यानी कि y is greater than equals to x के चांसेस बन रहे हैं, पर हम ऐसे रिस्क नहीं लेंगे, मैं जस्ट बता रहा हूँ y is greater than equals to x के चांसेस बन रहे हैं, हम इसे बस वेरीफाई करेंगे। तो पाँच सेकंड दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए और इसे सॉल्व कीजिए।
तो चलते हैं हमारे सॉल्यूशन पे। एक्स 35 फाइव इंटू थ्री बना रहा है, ठीक है, 35 फाइव इंटू थ्री, तो 35 कैसे बनता है, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव इंटू थ्री, ये बना लिया हमने हमारे फैक्टर्स, ठीक है। इनसे बनाना है हमें 26, 26 एक इवन नंबर है और हमें यहाँ पर तीन ऑड नंबर दिए हैं। हमें पता है ऑड प्लस ऑड जो है हमारा इवन नंबर बनाता है, तो हम कोई भी कॉम्बिनेशन लगा लेते हैं। सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव तो कोई मैच नहीं करेगा, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन प्लस फाइव तो ट्वेंटी वन और फाइव हमारा ट्वेंटी सिक्स बना रहे हैं। एक्स के रूट्स होने थे नेगेटिव नेगेटिव, तो minus twenty one minus five आ गया। अभी भी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ क्योंकि एक्स के साथ थर्टी फाइव लगा हुआ है, डिवाइडेड बाय थर्टी फाइव, तो एक्स की हमारे पास रूट्स आ गई माइनस थ्री बाय फाइव और माइनस वन बाय सेवन। अब बात करते हैं वाई की, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो seven into two into two, अब माइनस माइनस है प्लस माइनस, जब भी दो रूट्स अलग अलग आती हैं यानी हमारी क्वेश्चन में होगी सब्ट्रैक्शन, ठीक है। हमें बनाना है ट्वेल्व सब्ट्रैक्शन से, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और टू, ये हमारा ट्वेल्व बना सकता है जब हम इसको माइनस करेंगे। तो अब देखिए ट्वेल्व के आगे साइन है माइनस का, ठीक है, माइनस का ट्वेल्व कैसे बनेगा, जब हम माइनस का फोर्टीन और प्लस का टू करेंगे। पर मैंने आपको बताया ऐसे वाले केसेस में जो हमारे सिंबल्स हैं जब रूट्स आती हैं वो उल्टे हो जाते हैं, तो y आ गया हमारे पास प्लस का फोर्टीन माइनस का टू, अभी भी ख़त्म नहीं हुआ, क्यों, क्योंकि y के साथ सेवन है कोफिशिएंट में, तो सेवन लगा देंगे, यानी कि अब हम करेंगे इनको कंपेयर। प्लस वाली टर्म तो दोनों से बड़ी होगी तो प्लस वाली पे तो हम काम ही नहीं करेंगे, हम काम करेंगे माइनस वाली पे। पहले इससे कंपेयर करते हैं, minus three by five minus two by seven, cross multiply, seven three ज़ा माइनस ट्वेंटी वन, फाइव टू ज़ा माइनस टेन, यानी कि अभी भी वाई बड़ा आ रहा है। Next part, minus two by seven को हम माइनस वन बाई सेवन से कंपेयर करेंगे, तो minus one by seven minus two by seven, यहाँ आ गया माइनस सेवन, यहाँ आ गया माइनस फोर्टीन, तो इसमें एक्स बड़ा है। अब देखिए जब भी एक में एक्स बड़ा आ जाता है और एक में वाई बड़ा आ जाता है, तो यानी कि हमारा रिलेशनशिप कैनॉट बी डिटर्मिन आना है, तो हमारा फाइनल आंसर हो गया ऑप्शन ई। सो आज का पार्ट हम यहीं पर एंड करते हैं क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो गई हुई है। ट्वेंटियथ से लेके थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन तक मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में पढ़ाऊँगा, ठीक है, नेक्स्ट पार्ट में इनके सोल्यूशन बताऊंगा। आज जितने भी बच्चों ने नाइनटीन तक जितने भी बच्चों ने क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं, इस, इसका जो आपके स्कोर आया है, ठीक है, हर क्वेश्चन का एक मार्क है, तो इसका स्कोर आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि नाइनटीन में से आपने कितने क्वेश्चन ठीक किए हैं। कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आपको सिर्फ बताना है कि जितने क्वेश्चन आपने ठीक किए हैं आपके उतने मार्क्स हैं। तो इसका जो स्कोर है वो कमेंट सेक्शन में पोस्ट करके बताइए।
आज का वीडियो हम यहीं एंड करेंगे। तो इसी के साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपनी फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकें। Thank you.